हेलो, नमस्कार। utkarsh law classes में आप सभी का स्वागत है। मैं रेनू विजय आपका स्वागत करती हूँ। आज की क्लास बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। उसके दो कारण हैं। सबसे पहला कारण तो इस क्लास का टॉपिक, जो टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं वो A P O exam, जो आर पी एस सी ने ऑनलाइन मतलब आर पी एस सी ने उसको अनाउंस कर दिया अपने कैलेंडर में कि नवंबर दो हज़ार बाईस में उसकी वैकेंसी आ जाएगी और एग्ज़ाम के लिए तैयारी होगी। तो उसी के लिए utkarsh law classes आपके लिए लाया है एक इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट जो ए पी ओ का सिलेबस है। और दूसरी बात जो कि उत्कर्ष के चैनल पर सभी मेरे साथी, सभी स्टूडेंट, सभी एस्पिरेंट जिसकी बहुत डिमांड कर रहे थे, तो उत्कर्ष लेकर आया आप सभी के लिए। उसके लिए वेट कीजिए, क्योंकि किसी ने सही कहा है, सब्र का फल मीठा होता है। तो पूरे वीडियो को देखिए, पूरे वीडियो में बीच में आपको एक ऐसी खबर, ऐसी सूचना मिलेगी जिसका बेसब्री से सभी एस्पिरेंट्स को इंतजार था। तो चलते हैं, आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। पहले देखते हैं कि आज हम क्या टॉपिक करने वाले हैं। आज का जो टॉपिक है वो है Dowry Prohibition Act nineteen sixty one. ये अधिनियम ए पी ओ के सिलेबस का पार्ट है और इस अधिनियम में दस धाराएं, यानी कि पूरी कहानी एक से लेके दस तक में सीमित, खत्म। और इस अधिनियम का रोल जिस समय ये लागू हुआ था, जिस समय ये आया था, और इसके अलावा के जो बहुत सारे ऐसे एक्ट्स हैं जो रिलेटेड टू वुमेन और रिलेटेड टू डाउरी, क्रुएलिटी पे डिपेंड है, उस समय इसका एक बहुत ही ज़्यादा रोल था सोसाइटी में। ऐसा नहीं है आज नहीं है, आज भी बहुत ज़्यादा रोल है, लेकिन इसने अपने एम्बिट को, जो एम्बिट इसने बनाया था कि यहाँ पर ये है, उसमें थोड़ा सा चेंजेस, थोड़े से जो है वो बदलाव हुआ है। तो आज हम इसका एक इंट्रोडक्शन के रूप में एक जो है इसको लेंगे कि क्या क्या इसमें है, कैसे है और हमें कैसे इसको देखना है। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले एक टेबल से, जो टेबल हमें ये बताती है कि इसमें कितने सेक्शन है। सबसे पहले आता है कि ये अधिनियम जब लागू हुआ था या पारित हुआ था तो कौन से नंबर पर हुआ था, यानी एक्ट नंबर।
A P O का जो एग्जाम है वो ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जाम है और ऑब्जेक्टिव में कहीं से भी कोई भी क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है। तो act number twenty eight, dowry prohibition act का एक्ट नंबर अट्ठाईस है, यानी नाइनटीन सिक्सटी वन में अट्ठाईसवें नंबर पर यह अधिनियम पारित हुआ था। टोटल नंबर ऑफ सेक्शन जो है वो टेन है, कोई चैप्टर नहीं, कुछ नहीं, direct one to ten sections हैं जिनमें बताया गया है कि डाउरी क्या होगी, लेने वाला, देने वाला, कि उसकी जो दे रहा है उसकी क्या सजा होगी, ले रहा है जो उसकी क्या सजा होगी और क्या प्रावधान होंगे, कॉग्निजेबल होगा, नॉन कॉग्निजेबल, वो सारी बातें इन एक से लेके दस तक की धाराओं में है। चलते हैं सबसे पहले सेक्शन वन। जब हम कोई बात करते हैं, कोई काम करते हैं, तो सबसे पहले देखते हैं कि उसका क्या क्षेत्राधिकार है, क्या उसकी रेंज है। उसी तरीके से जब हम कोई अधिनियम पढ़ते हैं या कोई भी लॉ पढ़ते हैं तो सेक्शन वन हमेशा हर अधिनियम में एक ही बात कहता है कि इसकी रेंज क्या है, ये कहाँ तक जाता है और कहाँ तक इसमें हम जा सकते हैं। तो सेक्शन वन सबसे पहली बात करता है कि इस अधिनियम का नाम क्या है, बोले Dowry Prohibition Act nineteen sixty one, यानी दहेज जो है उसको लेने का जो प्रतिनिषेध करता है वो अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ। तो क्या नाम है? Dowry prohibition act. दूसरी बात, कहाँ लागू होता है? बोले जब ये अधिनियम लागू हुआ था उस समय संपूर्ण भारत पर सिवाय जम्मू एंड कश्मीर के, लेकिन आप सभी जानते हैं दो हज़ार उन्नीस के बाद it applies to the whole India, कोई एक्सेप्ट जम्मू एंड कश्मीर नहीं। यानी कहाँ लागू होता है? संपूर्ण भारत पर। बोले नाम बता दिया, लागू बता दिया, कहाँ कहाँ प्रवर्तन में है, लेकिन प्रवर्तन में आया कब? तो ये प्रवर्तन में आया था एक जुलाई उन्नीस सौ इकसठ। एक जुलाई उन्नीस सौ इकसठ से फोर्स में आया था। तो जब कोई चीज फोर्स में आती है तो उसकी सहमति भी जरूरी होती है। तो सहमति कब मिली? बीस मई उन्नीस सौ इकसठ को सहमति मिली थी। किसकी? केंद्र का कानून है, तो सहमति भी राष्ट्रपति ने दी थी। यानी धारा वन क्या कहती है? डाउरी प्रोहिबिशन एक्ट इसका नाम है, संपूर्ण भारत पर लागू होता है और एक जुलाई उन्नीस सौ इकसठ में लागू हुआ था और बीस मई उन्नीस सौ इकसठ पर इसकी सहमति मिली थी। चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन की तरफ, सेक्शन टू, जो कि पूरी कहानी को अपने हाथों में समेट के बैठा है, वो है डेफिनेशन। क्या? परिभाषाएं। डेफिनेशन सेक्शन की बात, क्लॉज की बात करता है और इस पूरे अधिनियम में केवल एक ही परिभाषा दी गई है, वो क्या? दहेज। बोले इस दुनिया की सबसे बड़ी बीमारी जो कह सकते हैं अभिशाप, वो है दहेज, डाउरी।
जिसने एक पढ़ी लिखी महिला को भी पीड़ित किया है तो एक अनपढ़ महिला को भी पीड़ित किया है। बात आती है डाउरी क्या है। डाउरी एक ऐसी प्रॉपर्टी, एक ऐसी वैल्यूएबल सिक्योरिटी, यानी ऐसी संपत्ति या वैल्यूएबल सिक्योरिटी है जो कोई भी देता है या देने के लिए तैयार होता है, या तो डायरेक्ट या इनडायरेक्ट। अब आप उसको कुछ भी कह सकते हो, कान इधर से पकड़ो या इधर से पकड़ो, बात एक ही निकलती है, दहेज दहेज ही होता है। यानी कि कोई भी संपत्ति या कोई भी वैल्यूएबल सिक्योरिटी देने के लिए एग्री होता है या देता है या देने के लिए एग्री होता है, चाहे से डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, शादी के किसी भी पक्षकार को, चाहे से लड़की हो या लड़का हो, any party of the marriage to the other party of marriage, यानी कि एक पक्षकार देता है दूसरे पक्षकारों को। बोले हमारे यहाँ इतने तो समझदार हैं नहीं ना कि लड़का भी देता है लड़की भी देती, बोले लड़की के यहाँ से ही जाता है, यानी एक पक्षकार देता है दूसरे पक्षकार को, यानी ब्राइड के यहाँ से जाता है ब्राइड ग्रूम के वहां। यानी वैल्यूएबल सिक्योरिटी और प्रॉपर्टी किसने दिया? By one party to other party on the occasion of marriage और by the parents of other party of <coughs> sorry, किसी भी माता पिता ने किसी भी पक्षकार को, यानी शादी के दोनों पक्षकार हैं उनमें से किसी भी पक्षकार को उसके माता पिता ने दिया है, parents of the either party, यानी दोनों पक्षकारों के किसी भी माता पिता ने दिया है, या तो खुद को या किसी अन्य व्यक्ति को, यानी उसके माता, अगर लड़की के माता पिता हैं तो लड़की के माता पिता ने लड़की लड़के के माता पिता को दिया है या उसके और रिश्तेदारों को दिया है, यानी किसी को भी दिया है, वो सब इंक्लूड है डाउरी के अंदर, यानी दहेज के अंदर। ये सब कब? जब विवाह के समय, at the time of the time after marriage और बिफोर मैरिज, कैसे भी दो, कहीं पे भी दो, ये दोनों ही शामिल करते हैं। यानी शादी से पहले दो, शादी के बाद दो, दोनों ही दहेज में शामिल करते हैं। होता क्या था कई बार कि पहले तो लेते नहीं थे, बाद में बार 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 उसको फोर्स करते थे, तो यहाँ पर दोनों ही शामिल कर दिया विधि में, इस अधिनियम के अंतर्गत दोनों ही शामिल कर दिया। लेकिन एक चीज इसमें शामिल नहीं है, वो क्या कि मुस्लिम विधि के अंतर्गत, मुस्लिम पर्सनल लॉ के शरीयत के अंतर्गत जो डावर या मेहर पत्नी को दिया जाता है वो दहेज में शामिल नहीं है। यानी डावरी क्या होगी कि केवल कोई भी प्रॉपर्टी या वैल्यूएबल सिक्योरिटी जो एक पक्षकार ने दूसरे पक्षकार को दी है या देने का वादा किया है, या किसी भी माता पिता ने यानी पेरेंट्स ने either party of the parents या किसी अन्य रिश्तेदारों को दी है, वो सब शादी से पहले या शादी के बाद दहेज की सीमा में आएगा, दहेज के एम्बिट में आएगा। लेकिन इसमें क्या शामिल नहीं है? डावर या मेहर।
मुस्लिम पर्सनल लॉ विधि के अंतर्गत जो दिया जाता है वो इसमें शामिल नहीं है। ऑब्जेक्टिव टाइप में क्वेश्चन में ये फ्रेम हो सकता है। नेक्स्ट आती है डेफिनेशन, नेक्स्ट सेक्शन आता है सेक्शन थ्री। सेक्शन थ्री बात करता है पेनल्टी फॉर गिविंग और टेकिंग डाउरी। हम लड़की के माता पिता कहते हैं हमसे दहेज मांगा, तो न्यायालय कहता है, बोले भैया दहेज देने वाला भी उतना ही अपराधी है जितना लेने वाला है। हम जैसे लोगों ने ही तो लेने वाले की इच्छाएं बढ़ाई है, वो मांगता जाता है हम देते जाते हैं। तो धारा तीन कहती है कि पेनल्टी है किसके लिए, गिविंग और टेकिंग, यानी कि देने वाला और लेने वाला दोनों ही अपराधी हैं, दोनों के लिए ही हमने दंड का प्रावधान किया है। इस अधिनियम के लागू होने के बाद अगर कोई व्यक्ति देता है या देने के लिए उकसाता है या लेता है, गिव टेक्स अबेट, कोई भी कार्य करता हो, बोले भैया कोई भी करता हो, वो पनिशेबल है विद अ टर्म जो कि पांच साल से कम नहीं होगी और जुर्माने से जो कि पंद्रह हजार से कम नहीं होगा से दंडित है, और डाउरी की वैल्यू के जितना, यानी बढ़ाया कितना जा सकता है, एक्स्ट्रा अमाउंट जो है फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज तो जुर्माना है, और दहेज की राशि के जितना हो सकता है। यानी कितनी सजा मिली, not less than five years, fine पंद्रह हजार और value of value of dowry, यानी जो कुछ भी ज्यादा हो उससे वहां पर दंडित किया जाएगा अगर आपने दहेज दिया है या दहेज लिया है तो। क्लियर है। अब आता है कि बात, जब आपको जजमेंट दिया जा रहा है, आपको सजा दी जा रही है, तो आपको रीजंस रिकॉर्ड करने हैं, वो मजिस्ट्रेट साहब का काम है, वो अपना काम करेंगे कि उनको रीजन रिकॉर्ड करने पड़ेंगे, लिखने पड़ेंगे कि ऐसे ऐसे कार्रवाई हुई थी या ऐसा कार्य हुआ, इस कारण से हमने इसको ये सजा दी गई है जो कि पाँच साल से कम की नहीं है। यहाँ तक की बात क्लियर है। क्योंकि अब जो बात आती है उसमें एक चीज़ ध्यान रखनी है। आप लोगों ने देखा होगा आजकल जो शादियाँ होती है ना, फोटोग्राफर भी बहुत एक्सपर्ट हो गए, जब जो दहेज दिया जाता है उसकी फोटो लेता है, क्लिक करता है बकायदा, क्योंकि उसके दिमाग में पहले से ही होता है, बोले भैया अगर इनके भविष्य में ये न्यायालय में पहुंच गए ना तो इस चीज की जरूरत पड़ेगी। तो हमें एक लिस्ट मेंटेन करनी है कि हमने क्या क्या दिया है या सामने वाले को क्या क्या दिया है या उसने क्या क्या डिमांड की है, और उसकी पिक्चर, फोटोग्राफ जो भी आपके पास आप मेंटेन कर सकते हो वो सब आपको मेंटेन करनी है, क्योंकि ये प्रूफ उसी से होगा कि आपने क्या दिया, क्या नहीं दिया, कैसे था, कितने का था, कितने का नहीं था। क्लियर है। तो धारा तीन क्या कहती है? धारा तीन कहती है कि हम बात करेंगे दंड की, पेनल्टी की, जो कि दहेज लेने वाले और देने वाले दोनों पर ही होता है। नेक्स्ट आता है सेक्शन फोर। सेक्शन फोर क्या कहता है? सेक्शन फोर कहता है कि पेनल्टी फॉर डिमांडिंग डाउरी, दहेज मांगने वालों को दंड। तो दहेज मांगने वालों का दंड है दो साल तक का कारावास और दस हजार रुपए दस हजार रुपए जुर्माना। चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन की तरफ। सेक्शन फाइव क्या कहता है? उससे पहले, जैसा कि मैंने वीडियो स्टार्ट करने से पहले कहा था कि ये क्लास बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। पहला तो इसलिए कि हम ऐसा टॉपिक लेके आए हैं जो एपीओ का सिलेबस है, और दूसरा इसलिए कि उत्कर्ष लाया है आप सभी के लिए एक बहुत ही धमाकेदार छूट, जिसे कह सकते हैं भारी छूट। और इस holi के उपलक्ष्य में आप सभी के लिए नब्बे परसेंट डिस्काउंट तक, यानी कि नब्बे प्रतिशत तक डिस्काउंट है सभी कोर्सेज पर, लॉ के सभी कोर्सेज पर, R J S, state judiciary, CLAT, सभी तरीके के कोर्सेज पर, I A S foundation, S S C, bank mains, P O, सभी कोर्सेज पर केवल पांच दिन के लिए सोलह से लेके बीस तक। और लाइव क्लास ही नहीं, रिकॉर्डेड क्लास, ऑनलाइन कोर्सेज पर भी भारी छूट है। तो मौका हाथ से जाने ना पाए, जल्दी से जल्दी इस क्लास, इस डिस्काउंट को लेने के लिए अपने आप को एनरोल कीजिए और उत्कर्ष ऐप के लिए, उत्कर्ष ऐप को परचेज करने के लिए फटाफट से उत्कर्ष का ऐप और उसकी कोर्सेज को लेने के लिए फटाफट ऑनलाइन काम कीजिए, ताकि ये मौका जाने ना पाए। क्योंकि चिड़िया चुग गई खेत, उसके बाद पछताने से कुछ नहीं होगा। बीस तारीख के बाद कोई मौका नहीं मिलेगा किसी को भी। holi पे मिठाई खाने के से ज्यादा ध्यान रखिएगा कि उत्कर्ष लाया है आप सभी के लिए भारी छूट, भारी भरकम छूट। इससे ज्यादा छूट ना कभी किसी इंस्टीट्यूट ने दी है, ना कभी कोई इंस्टीट्यूट देगा। तो तैयार रहिएगा सोलह तारीख से लेके बीस तारीख तक, आखिरी तारीख का इंतजार ना करते हुए सोलह को ही अपने आप को एनरोल कराइए और कोर्स को परचेज कीजिए उत्कर्ष ऐप से। चलते हैं नेक्स्ट अपने सेक्शन पर, क्योंकि एक खुशखबरी तो हमें मिल ही चुकी है, तो दूसरी खुशखबरी को भी पूरा कर लेते हैं, जल्दी से इस अधिनियम को भी पूरा कर लेते हैं। नेक्स्ट है सेक्शन फाइव, बोले धारा पांच क्या कहता है? धारा पांच से पहले section four A, ban on advertisement, यानी कि कोई भी व्यक्ति एडवर्टाइजमेंट नहीं करेगा, ऑफर नहीं देगा कि मेरी बेटी से शादी करोगे या मैं इतना दे दूंगा, मैं इतना लगा दूंगा, ऐसा कर दूंगा, वैसा कर दूंगा, न्यूज़पेपर में कि ये डाउरी जो दहेज जो है, इस तरीके का कोई भी जनरल में कोई उसमें कि प्रॉपर्टी का पेपर दिया जाएगा, इस एरिया में प्लॉट दिया जाएगा, पांच लाख की गाड़ी दी जाएगी। बोले भैया अगर इस तरीके का कार्रवाई करोगे ना तो दहेज देने की उसमें अपराधी हो। नेक्स्ट सेक्शन बात करता है सेक्शन फाइव की। सेक्शन फाइव बात करता है एग्रीमेंट तय कर रहे हो, एग्रीमेंट कर रहे हो, बोले बहुत ही बढ़िया, दहेज देने या दहेज लेने की, दहेज देने या दहेज लेने की, तो वो एग्रीमेंट कैसा है? शून्य। एग्रीमेंट कर लिया बेटी के बाप से, हाँ दहेज दूंगा बिल्कुल पक्का, पांच लाख की गाड़ी दूंगा, पहुंच गए न्यायालय में, तो न्यायालय सबसे पहले तो बोलेगा बोले ये एग्रीमेंट वॉइड है और अब आप आ जाओ दहेज मांगने के उसमें। सेक्शन सिक्स कहता है कि जो डाउरी है वो बेनिफिट ऑफ the wife होनी चाहिए या उसके हेयर्स पर, यानी पत्नी या पत्नी के जो हेयर्स हैं उनके भले के लिए ही, उसके बेनिफिट के लिए ही यूज आनी चाहिए। नेक्स्ट सेक्शन कहता है सेक्शन सेवन। सेक्शन सेवन कहता है कॉग्निजेंस ऑफ ऑफेंस, अपराधों का संज्ञान। तो यहाँ पर अपराधों का संज्ञान मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट और जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास लेंगे जब उनके पास रिटर्न में कंप्लेंट आ जाएगी। तो कैसे रिटर्न में कंप्लेंट आएगी जब। नेक्स्ट आता है सेक्शन एट। धारा आठ क्या कहती है? धारा आठ कहती है कि इस अधिनियम के अंतर्गत किए गए जो अपराध हैं उनका क्या है? बोले बेलेबल है क्या? बोले बिल्कुल। नॉन कंपाउंडेबल है? बोले बिल्कुल। दहेज लेना देने की बातें जो है क्षमनीय नहीं है। तो धारा आठ के अनुसार किए गए अपराध बेलेबल है और नॉन कंपाउंडेबल, यानी कंपाउंड नहीं कर सकते हो बिना न्यायालय की परमिशन के। और वैसी बात तो नॉन कंपाउंडेबल ऑफेंस कभी कंपाउंड होते भी नहीं है। क्लियर है? तो धारा आठ क्या कहती है? बेलेबल और नॉन बेलेबल की बात करती है। नेक्स्ट इसके बाद आता है सेक्शन एट ए। धारा आठ ये कहती है कि प्रिजम्पशन, न्यायालय तो प्रिज्यूम करके चलेगी आपने दहेज मांगा है, प्रिजम्पशन। अब नहीं मांगा या नहीं दिया ये तुम्हारी मर्जी, तुम प्रूफ करते रहो। न्यायालय क्या प्रिजम्पशन करके चलेगी कि हमारी तरफ से तो आपने दहेज मांगा है। सेक्शन नाइन, सेक्शन नाइन कहता है कि बोले भैया रूल्स कौन बनाएगा, कौन बनाएगा रूल्स, कि यहाँ पर केंद्र सरकार नियम बनाएगी, क्योंकि केंद्र सरकार का क्या है, केंद्र सरकार का अधिनियम है। लेकिन इस एक अधिनियम में ऐसी छूट दी है धारा दस के अंतर्गत कि राज्य सरकार भी रूल्स बना सकती है, अगर जहां उसे जरूरत हो उसकी सीमाओं को निर्धारित करने, किसी चीज को निर्धारित करने के लिए राज्य सरकार भी नियम बना सकती है। यानी क्या निकला कि सेक्शन एट ने तो प्रिजम्पशन करी, दहेज लिया है हम तो मान के चलेंगे। धारा नौ ने कहा केंद्र सरकार नियम बनाएगी, और धारा दस ने कहा कि अगर कहीं जरूरत पड़ी तो राज्य सरकार भी नियम बना सकती है। यानी Dowry Prohibition Act कंप्लीट। क्या क्या कहा? पहले ने बताया कि कहाँ लागू होगा, दूसरे ने बताया दहेज क्या होगा, तीसरे ने कहा दहेज लेने और देने वाले को कितना दंड मिलेगा, फोर्थ कहता है कि <coughs> सेक्शन फोर्थ कहता है कि डिमांड करना, दिया नहीं लिया नहीं, बोले वो तो बात की बात है, पहले तो मांग लिया वही बहुत बड़ी बात है, तो उसके लिए क्या दंड होगा। फोर ए कहता है कि आपने डिमांड करने के लिए या देने के लिए, ऑफर करने के लिए क्या कर दिया, एडवर्टाइजमेंट कर दिया किसी न्यूज़पेपर या जनरल मैगजीन किसी में भी। सेक्शन फाइव कहता है कि अगर लेने का या देने का एग्रीमेंट किया है तो वो एग्रीमेंट शून्य है, उसकी कोई वैल्यू नहीं है। धारा छह कहता है दहेज अगर पत्नी या पत्नी के जो हेयर्स हैं उनके बेनिफिट के लिए तो वो वैलिड। और सेक्शन सात कहता है कि अपराध का संज्ञान कैसे होगा, अपराध का संज्ञान metropolitan magistrate, judicial magistrate first class द्वारा रिटन कंप्लेंट पर लिया जाएगा। धारा आठ के अनुसार इस अधिनियम के अंतर्गत किए गए अपराध बेलेबल और नॉन कंपाउंडेबल हैं। और सेक्शन एट के ए कहता है कि प्रिजम्पशन, हम तो मान के चल रहे हैं कि भैया तुमने अपराध कर दिया, दहेज मांगा है। धारा नौ केंद्र सरकार द्वारा रूल्स बनाने की बात करता है और धारा दस राज्य सरकार द्वारा रूल्स बनाने की बात करता है। तो आज हमारा Dowry Prohibition Act जो है उसका इंट्रोडक्शन पूरा हुआ। और एक चीज जो इंपॉर्टेंट है भूल ना जाना, सोलह से लेके बीस तक उत्कर्ष लाया आप सभी के लिए भारी छूट, तो फटाफट से उसको एनरोल कीजिए ताकि मौका हाथ से निकल ना जाए। तो thank you class, मिलते हैं फिर नेक्स्ट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।